तो हर्याणा सरकार ने नहरू गांधी परिवार से जोड़ी संपत्यों के जाज के आधिश दी है। सरकार ने ये काम शहरी एवम इस्थानिय निकाई विभाग को दिया है। विभाग को पता लगाना है कि राज्जी में नहरू गांधी परिवार से जोड़ी कितनी अवेज संपत्या हैं जो इन संस्थाओं ने गलत तरीख से इखटा की है सरकार ने प्रदेश में कॉंग्रेस द्वारा चलाई जा रहे राजीव गांधी फाउंडेशन राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट और इंद्रा गांधी मेमुरेबल ट्रस्ट को दी गई जमीन की जानकारी जुटाने शुरू कर दी है हर्याणा के मुके सचिव केशनी आनंद ने शहरी स्थानी निकाय विभाग के सचिव को पत्र लिख कर जल्द से जल्द प्रदेश में तीनों ट्रस्टों को दी गई जमीन की जानकारी मांगी है मुके सचिव ने पूछा है कि क्या इंटरस्टों को उप्त देश में कोई जमीन दी गई है और अगर दी गई है तो कहा कहा कितनी जमीने दी गई है शेहरी स्थानी निकाय विभाग के सचिव ने भी अपने विभाग के तमाम अधिकारियों को जल से जल जानकारी मुहया कराने के आदेश जारी किये हैं इस बारे में हर्याना के ग्रेमंत्री अनिल विज ने कहा है कि राजीब गांधी और इंद्रा गांधी के नाम पर बने ट्रस्ट को मिली जमीन के जांच के आदेश दिये गए हैं हर्याना में राजीब और नहरू की नाम की संस्थाओं द्वारा ली गई संपन्तियों का ब्योरा मांगा गया है और ये जानकारी जुटाई जा रही है निदेशाले इस जानकारी के मिलने के बाद कोई कारवाई करेगा हाँ ये इन्फरमिशन मंगी गई है और सभी विभागों को कहा गया है कि वो बताएं कि क्या राजीब या नहरू के नाम पर कोई ट्रस्ट बना कर यहां कोई परपर्टियां ले गई है इन्फरमिशन कुलेक्ट होगी उसके बाद ही फर्दर जो कारवाई है वो एडी नहीं करने है आरोप है कि 2005 से 2010 के बीच गांधी नहरू परिवार के नाम पर हर्याणा में कई संपत्या जुटाई गई थी अरोप है कि इस दोरान कॉंग्रेस के कई ट्रस्ट और गांधी नहरू परिवार के लिए कई संपत्या जुटाई गई थी कुछ संपत्यों की पहले से ही जाच चल रही है अब केंडर सरकार के पत्र के बाद गांधी नहरू परिवार की बाकी संपत्यों की जाच के आदेश दिये गए है अनिल कुमार टोटल नियूज चंडीगा